हेलो फ्रेंड्स, जिस Movie का एक्सप्लेनेशन आज हम करने वाले हैं उसमें एक्शन, हॉरर, थ्रिलर तीनों हैं। ये कहानी अमेरिका में स्थित कोलंबिया में फिल्माई गई है। कहानी की शुरुआत में एक कंपनी दिखाई जाती है जिसका नाम द बेल्को इंडस्ट्री होता है, जिसे अमेरिका की गवर्नमेंट चलाती है। इस कंपनी में माइक नाम का एक आदमी काम करता है जो डेली रूटीन के हिसाब से कंपनी में जा रहा था, पर आज उसे कुछ अलग महसूस हो रहा था। आज कंपनी के चारों तरफ पहले से ज़्यादा सिक्योरिटी थी। जब वो इन सब के बारे में सिक्योरिटी गार्ड से पूछता है तो उसे भी कुछ नहीं पता होता। माइक के साथ काम करने वाले सारे लोग कंपनी में पहुंच जाते हैं और अपने अपने काम शुरू कर देते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ एक कंट्रोल रूम में कोई इन सब पर कैमरों से नज़र रखे हुए था। इस ऑफिस में एक रूल था कि जो भी इस कंपनी में काम करता है उसके सर में एक ट्रैकर लगाया जाता था ताकि कि सभी को सिक्योर किया जा सके। माइक को बहुत अजीब लगता है कि यहाँ पर आज कोई भी लोकल गार्ड या एम्प्लॉयज़ मौजूद क्यों नहीं है। तभी कुछ ही देर में एक आवाज़ आती है कि इस ऑफिस में टोटल 80 लोग हैं, अगर सब जिंदा रहना चाहते हो तो मेरी बातों को मानना होगा। मैं तुम लोगों को टास्क दूंगा और उन्हें तुम्हें वक्त पर पूरा करना होगा। और वह पहला टास्क बताता है कि अपने किन्हीं दो कंपेनियन को जान से मार दो, और वो भी अगले आधे घंटे में, और अगर ये टास्क पूरा नहीं हुआ तो इसका परिणाम बहुत ही खतरनाक होगा। सब लोग इस आवाज़ को बस प्रैंक्स की तरह समझते हैं और अब फिर से अपने कामों करने लगते हैं। कुछ टाइम बाद सभी के मोबाइल के सिग्नल चले जाते हैं, तो इसका सीधा सा मतलब ये कि अब वो किसी से बात भी नहीं कर पाएंगे। इतना सब होने के बाद एक ओल्ड लेडी वहाँ से भागने लगती है क्योंकि वह बहुत ज़्यादा डर जाती है। पर जैसे ही वो भागती है, बिल्डिंग के शीशों पर मेटल शील्ड्स आ जाती हैं और पूरी बिल्डिंग उन मेटल शील्ड से सील हो जाती है। वहाँ सब बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाते हैं, डरने लगते हैं। तभी माइक अपने कुछ साथियों से कहता है कि हम इन प्लेट को किसी मशीन से पिघलाकर काट सकते हैं, पर इन प्लेट पर मशीन के काटने का कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बैरी इस कंपनी का सीईओ है, वह सबसे कहता है कि ये सब किसी मिस्टेक की वजह से हो रहा है, आप सबको डरने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन माइक को अब भी कुछ ठीक नहीं लग रहा होता है। जिस आवाज़ ने इन सबको टास्क दिया था उसका टाइम भी ख़त्म होने वाला था। ऑफिस के कुछ लोग ऑफिस की छत पर आ जाते हैं और गार्ड्स को बुलाते हैं, पर गार्ड उन्हें इग्नोर कर देते हैं। तभी वहाँ पर एक लड़की के सर पर गोली लगती है और वही वहीं मर जाती है। इसके अलावा तीन और वर्कर्स को गोली लगती है, उन चारों का सिर फट जाता है। ये सब देखकर अफरा तफरी मच जाती है क्योंकि मिस्टीरियस वॉइस ने वार्न किया था कि टाइम पूरा होने पर कुछ बहुत बुरा होगा। बेरी नोटिस करता है कि इन सब लोगों के सर अंदर से फटे हैं, ना कि बाहर से गोली चलने पर। तो माइक ये सब देखकर समझ जाता है कि एम्प्लॉयज़ के सर में जो ट्रैकर फिट किए गए थे वो तो मिनी बॉम्ब्स हैं, इसी वजह से लोकल के लोगों को यहाँ से हटा दिया गया था। पर जो लोग दूसरे शहरों से आए थे उन्हीं के सर में मिनी बॉम्ब्स फिट किए गए थे। माइक वॉशरूम में जाकर अपने सर से वो ट्रैकर निकालने की कोशिश करने लगता है, पर तभी वही वॉइस फिर से कहती है कि अगर तुमने इस ट्रैकर को छेड़ा या निकालने की कोशिश की तो ये वहीं फट जाएगा। माइक ट्रैकर नहीं निकालता है। ये वॉइस फिर से सभी को बोलती है किसी ने अगर कैमराज या ट्रैकर से छेड़छाड़ करने की कोशिश की तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। अब वह उन सबको सेकंड टास्क बताती है। वह कहती है कि अगले दो घंटे में यहाँ पर तीस लोगों को किल करना होगा, यानी तीस लोग अगले दो घंटे में मर जाने चाहिए।
अगर तीस लोग नहीं मरे तो वह साठ लोगों को मार देंगे। अब तो सब बहुत ही ज़्यादा पैनिक हो जाते हैं, कुछ तो आपस में लड़ने लगते हैं। इसी दौरान कुछ लोग एक दूसरे को जान से मार भी देते हैं। माइक और बैरी दो ग्रुप बना लेते हैं। बैरी के ग्रुप वाले लोग कहते हैं कि तीस लोगों को मारना ही होगा, पर माइक इन सबसे सहमत नहीं होता है। वह कहता है कि किसी को मारना कोई सॉल्यूशन नहीं है। बैरी के साथ वाले एक आर्मनी खोलते हैं जिसमें उन्हें हथियार मिलते हैं। उन्हें लगता है कि अगर हमारे पास हथियार होंगे तो हम और ज़्यादा अपने आप को सिक्योर कर पाएंगे। दूसरी तरफ माइक कुछ लोगों के साथ फिर बिल्डिंग की छत पर जाता है, जिसके बाद वो वहाँ पर एक पोस्टर लगाते हैं जिस पर लिखा होता है we are being held hostage, जिसका सीधा मतलब ये होता है कि हमें किडनैप कर लिया गया है, प्लीज़ हमारी मदद करें। उसी वक्त गार्ड्स उन सब पर गोलियां चलाने लगते हैं। अब वो नीचे आ जाते हैं और बात करते हैं कि शायद हम पर कोई एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है। तभी बेरी माइक को सिलेंडर से मारकर बेहोश कर देता है और माइक के साथ जो गार्ड होता है उसे से आर्मनी की चाबियां ले लेता है ताकि वो हथियार निकाल सकें। अब बैरी अपने साथ वाले लोगों को गन्स बांट देता है और आगे की कहानी में सभी लोगों को एक जगह पर इकट्ठा किया जाता है। माइक भी वहीं पर आ जाता है। तभी बैरी कहता है कि जिनके बच्चे 18 साल से कम वो अलग हो जाएं, जो बूढ़े हैं या जिनके बच्चे नहीं हैं वो भी अलग हो जाएं। इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है, हमें 30 लोगों को मारना ही होगा। बैरी और लोगों को अलग करके उन्हें मारना शुरू कर देता है। यानी जिसने आज ही ऑफिस ज्वाइन किया था वो एक जगह छुपी हुई थी। वह मेन लाइन को कट कर देती है जिससे अंधेरा हो जाता है। बैरी और उसके लोग अंधाधुंध गोलियां चलाने लगते हैं। ऑफिस की लाइट दोबारा आ जाती है और तभी फिर वॉइस कहती है कि अभी उनतीस लोग ही मारे गए हैं और सिर्फ दो मिनट बचे हैं टास्क पूरा करने के लिए। बैरी जहाँ होता है वहाँ बहुत अंधेरा होता है, जिसकी वजह से वह एक और किलिंग नहीं कर पाता। टाइम पूरा हो जाता है, जिसका पूरा होते ही वहाँ पर बहुत सारे लोगों के सिर फटने लगते हैं। ये सीन बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। तभी दूसरी तरफ वॉइस का रूम दिखाते हैं जहाँ पर एम्प्लॉयज़ के नाम लिखे थे, जिनके आगे स्विचेस भी थे। वह उन स्विचेस की हेल्प से लोगों के सिरों के अंदर डेटोनेटर को एक्सप्लोर कर दे रहा था। अब कंपनी में ओनली सिक्सटीन लोग बचे हैं। अब ये वो इस अनाउंस करती है कि जो शख्स सबसे ज़्यादा लोगों को किल करेगा सिर्फ वही ज़िंदा रहेगा। अब विंडल जो कि बैरी के साथ था, दोनों लोगों को मारना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा और लोग भी दूसरों को मारने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ कुछ एम्प्लॉयज़ मिनी बम्स को इकट्ठा कर रहे थे, यानी जो लोग मर चुके थे पर उनके बॉम्ब्स नहीं फटे थे, इन सबको इकट्ठा करके वो ब्लास्ट करने वाले थे ताकि यहाँ से निकला जाए। माइक की दोस्त माइक को ढूंढ रही थी, तभी उसे विंडल मिलता है, उनमें लड़ाई होती है। वह विंडल के सर पर कई बार करती है। बैरी का दोस्त विंडल वहीं पर मर जाता है। माइक की फ्रेंड माइक को वो बॉम्ब्स दिखाती है। माइक वो बॉम्ब्स अपनी जेब में रख लेता है। तभी वहाँ पर बेरी आ जाता है और वो शूटिंग करने लगता है, जिसमें से एक गोली माइक की फ्रेंड को लग जाती है और वो वहीं मर जाती है।
डैनी जिसने आज ही और ज्वाइन किया था, वो समझती है कि सब खत्म हो चुका है। वह लिफ्ट से नीचे आ ही रही होती है कि बैरी उसे भी गोली मार देता है और वह भी मर जाती है। अब सिर्फ माइक और बैरी ही बचे हैं। बैरी और माइक में लड़ाई होती है और काफ़ी मशक्क़त के बाद माइक बैरी को ही मार ही देता है। माइक लास्ट में ज़िंदा बचता है, पर माइक बहुत रोता है। इसके बाद सभी मेटल शील्ड्स हट जाती हैं और दो लोग माइक को वहाँ से एक दूसरे रूम में ले जाते हैं। जिस रूम में माइक को ले जाया जाता है वहाँ एक साइंटिस्ट बैठा होता है। वह माइक से कहता है कि तुम जो वॉइस सुन रहे थे वो मेरी ही थी। वह आगे बताता है कि वह एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम करता है जो ह्यूमन साइकोलॉजी पर काम कर रही है। वह कहता है कि इन सब के पीछे खास मकसद है। माइक ने आते वक्त मिनी बॉम्ब्स कार्ड्स और वहाँ पर जो लोग थे उनके कपड़ों में रख दिए थे। माइक भागते हुए इस बोर्ड की तरफ जाता है, वहाँ सबके नाम लिखे हुए थे। वह सभी स्विचेस को ऑन कर देता है, सिवाय अपने। सभी लोग ज़ख्मी हो जाते हैं क्योंकि वो मिनी बॉम्ब्स फट जाते हैं। माइक हथियार छीनकर उन सबको गोली मार देता है और वो सभी जान से मारे जाते हैं। माइक कंपनी के बाहर निकल आता है, लेकिन एक कैमरा दिखाया जाता है जिसकी नज़र माइक के ऊपर होती है। कंट्रोल रूम दिखाया जाता है जहां पर बहुत सारी टीवीज़ रखी होती हैं, जिसका सीधा सा मतलब ये था कि वहां पर बहुत सारे सर्वाइवल थे, यानी कोलंबिया में ही नहीं बहुत सारे देशों में सारा काम चल रहा था। Movie यहीं पर ख़त्म हो जाती है।